नमस्कार, निशा मधुलिका डॉट कॉम में आपका स्वागत है। हम आलू के पराठे बना चुके हैं, मटर के भी पराठे बना चुके हैं। आज हम आलू और मटर को मिलाकर मटर आलू के पराठे बनाएँगे। बहुत ही टेस्टी पराठे बनते हैं। इन्हें सुबह नाश्ते में, टिफ़िन के लिए या शाम को डिनर में बनाकर परोसा जा सकता है। सभी को पसंद आते हैं। पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो हमने प्याले में दो कप आटा ले लिया है। हम इसमें आधी चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक डालेंगे और एक चम्मच तेल डालेंगे। मिला देते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर हम सॉफ्ट डो बनाकर तैयार करेंगे, जैसा कि हम नॉर्मल पराठों के लिए बनाते हैं। ये हमने सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार कर लिया और इतना आटा लगाने में पूरा एक कप पानी लग गया है। आटे को ढककर हम 20 मिनट के लिए रख देंगे। आटा सेट होकर तैयार हो जाएगा। इसके बाद पराठे बनाएँगे और जब तक हमारा आटा सेट होता है तब तक हम पराठों के लिए स्टफिंग बनाकर तैयार करेंगे। पैन गरम कर लेते हैं। पैन में हम दो छोटे चम्मच तेल डालेंगे। गरम होने देते हैं। आधा छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को थोड़ा सा भूनेंगे और अब हम बारीक कटे हुए हरे मिर्च, आधा छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट, गैस कम कर देंगे ताकि मसाले जले ना। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, मसालों को थोड़ा सा भूनेंगे। ये मटर और हरी मिर्च को हम दरदरा पीस कर ले लेंगे। तो ये हमने पहले से पीस कर रखी है, वो ले लेते हैं। तो ये पेस्ट हम मसालों में डाल देंगे। आग मीडियम रख लेंगे। इनको हम हल्का सा भूनेंगे क्योंकि हमारी मटर एकदम हरी थी। तो आप देख रहे हैं पेस्ट थोड़ा पतला पतला हो रहा है, तो हमें इसे थोड़ा भून कर ड्राई करना है। ये हमने तीन उबले हुए आलू लिए हैं, इन्हें हम छील लेंगे और मटर को भी हम चलाते रहेंगे। मटर ड्राई हो गई है, अब हम इसमें आलू मिलाएंगे। आलू हम बारीक तोड़कर डाल देंगे और इन्हें मैश करते हुए हम इसमें मिलाएंगे। हम इसमें मसाले भी डाल देते हैं। तीन चौथाई छोटी चम्मच नमक डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। अगर आप स्पाइसी खाते हैं तो मिर्च और डाल सकते हैं। आलू को मैश करते हुए सारे मसाले मिलाते हुए स्टफिंग को भूनेंगे। स्टफिंग को हमने अच्छे तरह से भून लिया है, अच्छी ड्राई दिख रही है। स्टफिंग बनकर तैयार है। गैस बंद कर देते हैं और इसमें हम थोड़ा सा हरा धनिया डालकर मिला देंगे।
स्टफिंग को प्याले में निकाल लेते हैं। 20 मिनट हो गए हैं, हमारा आटा भी सेट होकर तैयार है। हाथ पर थोड़ा सा तेल लेंगे, हाथ को चिकना करेंगे और आटे को हम एक दो मिनट मसल लेते हैं। आटा तैयार हो गया पराठे बनाने के लिए। आटे से हम थोड़ा सा आटा तोड़ेंगे और लोई बनाएँगे। पराठे अपनी पसंद के अनुसार थोड़े से बड़े या थोड़े से छोटे बनाए जा सकते हैं। ये हमने गोल लोई बनाकर तैयार कर ली। इसे हम सूखे आटे में लपेटेंगे और तीन चार इंच के व्यास में हम इसे बेलकर तैयार करेंगे। इसके ऊपर थोड़ा सा तेल डालकर चारों ओर फैलाएँगे। तेल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो नहीं डालें, लेकिन अगर थोड़ा सा तेल लगा देते हैं, पराठा ज़्यादा क्रिस्प और टेस्टी बनता है। स्टफिंग अपनी पसंद के अनुसार थोड़ी कम या थोड़ी ज़्यादा भर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं भर सकते। जितना हमारा आटा है उतनी स्टफिंग या उससे थोड़ी सी ज़्यादा भरी जा सकती है। पराठे को चारों तरफ से उठाकर इस तरीके से प्लेट्स डालते जाएँगे और स्टफिंग को बंद करेंगे। उंगलियों से हम इसे अच्छे तरीके से चारों ओर से दबाएँगे ताकि इसके अंदर की स्टफिंग एक जैसी फैल जाए। और अब हम इसे सूखे आटे में लपेटेंगे और हल्का मोटा पराठा बेलेंगे। बेलते समय ध्यान रखेंगे कि हमें बहुत हल्के हाथ से पराठा बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना क्योंकि इसके अंदर स्टफिंग है। और कोशिश करें कि पराठे को किनारे से बेलें, बहुत अच्छा पराठा बेलकर तैयार होगा। पराठा सेकने के लिए तवा गरम कर लेते हैं। तवे पर थोड़ा सा तेल डालकर चारों ओर फैलाएंगे, तवे को चिकना करेंगे और पराठा सेकने के लिए तवे पर डालेंगे। पराठे को नीचे की ओर से थोड़ा सा सिकने देते हैं और जब तक हमारा पराठा सिकता है तब तक हम दूसरा पराठा इसी तरह से बेलकर तैयार करेंगे। पराठे के ऊपर की सरफेस थोड़ी सी डार्क दिख रही है, पराठा नीचे से सिक गया है। पराठे को हम पलट देते हैं और पराठे को दूसरी ओर से हल्की चित्ती आने तक सिकने देंगे। पराठा दूसरी ओर से भी हल्का सा सिक चुका है। पहले सरफेस पर थोड़ा सा तेल डालेंगे और चारों ओर फैलाएंगे। पराठे को पलट देते हैं। इस सरफेस पर भी थोड़ा सा तेल डालेंगे और चारों ओर फैलाएंगे। पराठे हम तेल से बना रहे हैं, पराठे घी से भी बनाए जा सकते हैं। आग मीडियम कर देंगे और पराठे को हल्का सा दबाव देकर दोनों ओर अच्छी गोल्डन चित्ती आने तक सेकेंगे। पराठा सिककर तैयार है। पराठे को उतारकर हम प्लेट पर रखी हुई प्याली पर रखेंगे और सारे पराठे हम इसी तरीके से सेक कर तैयार करेंगे।
ये पराठे हमने बनाकर तैयार कर लिए और इतने आटे से आठ पराठे बनकर तैयार हो जाएँगे। पराठे के नीचे रखी हुई प्याली हम हटा देते हैं। हमारा नीचे का पराठा अब ठंडा हो गया है। एकदम गर्म पराठा अगर हम प्लेट में रख दें तो नीचे से पराठा सौगी हो जाता है। मटर आलू के पराठे बनकर तैयार हैं। बहुत ही टेस्टी पराठे बने हैं। इन्हें आप दही, चटनी, अचार या अपनी किसी भी मनपसंद ग्रेवी वाली सब्ज़ी के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो आप इन्हें बनाइए, खाइए और अपने अनुभव निशा मधुलिका डॉट कॉम पर शेयर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।